गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, बच्चों। आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Population Ecology, यानी कि समष्टि पारिस्थितिकी। ठीक है, तो पॉपुलेशन या समष्टि क्या होता है ये हम आ, पहले जो हमने इकोलॉजी के दूसरे चैप्टर्स जो पढ़े हैं उसको हम देख चुके हैं, और चूँकि ये चैप्टर भी लंबा है so that's why we have divided this chapter into two parts and we are going to discuss the part 1 today, right? So start करते हैं। What is population? Population is a group of individual of the same species in the same area at the same time. जैसे अगर हम बात करें, अब एरिया हम डिसाइड कर सकते हैं उसके नेचुरल या डेमोग्राफिक सेटअप के हिसाब से कि एक पर्टिकुलर एरिया हमने डिसाइड कर लिया और एक स्पीसीज के इंडिविजुअल एक किसी एरिया में अगर एक समय पर हैं तो इसको हम कहेंगे पॉपुलेशन। जैसे Sirohi में मनुष्यों की संख्या, जनसंख्या कितनी है, या Sirohi में आ, किसी जानवर की कितनी है, या Sirohi में पीपल के या नीम के पेड़ College के गार्डन में कितने हैं, तो College का जो गार्डन हो गया वो एक ढंग से वो एरिया हो गया। Sirohi के किसी मोहल्ले का पॉपुलेशन हो सकता है। लेकिन ये नेचुरल सेटअप में इसको हमको थोड़े से बड़े स्पेक्ट्रम पे देखना पड़ता है। So basically population is the group of individual of the same species, ये हम बता चुके हैं आपको पहले, which reside in the same area at the same time. तो यानी कि समष्टि समान प्रजाति के प्राणियों का एक समूह है जो किसी विशेष क्षेत्र में विशेष समय पर उपस्थित होता है। ये जो डेफिनेशन है आप नोट कर लीजिए। तो ऑब्वियस ही बात है कि कोई भी जीव जब रहता है, कोई भी चाहे पौधा हो प्राणी हो, वो किसी न किसी जो रिसोर्सेस है, संसाधन है, उस पर रिलाई करते हैं। उसका भोजन कहाँ से आएगा, उनको आवास कहाँ से मिलेगा, पानी की सुविधा कितनी मिलेगी, उनको सनलाइट कितनी मिलेगी, है ना, हवा कितनी मिलेगी। So these are the natural resources on which they have to rely, उस पर उसको निर्भर रहना पड़ता है। दूसरी बात की जो स्पीसीज के जो इंडिविजुअल्स हैं, जो उस पॉपुलेशन के जो एक एक लोग हैं, व्यष्टि हैं, इंडिविजुअल हैं, वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं और इंटरब्रीड करते हैं, मतलब they reproduce by sexual reproduction. तो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर, करके जो पॉपुलेशन को बढ़ाने की क्रिया है वो इंटरब्रीडिंग है, आपस में ब्रीड करना, आपस में रिप्रोड्यूस करना। और इसमें हम ये देखेंगे कि what are the factors that affects the population.
तो Population Ecology हम पढ़ते क्यों हैं? हम वो जानना चाहते हैं कि what are the factors that actually influences the size of population, कि अगर भारत में या चीन में जो जनसंख्या घनत्व है वो कनाडा की तुलना में ज़्यादा है, मैक्सिको की तुलना में ज़्यादा है, अमेरिका की तुलना में ज़्यादा है, ऑस्ट्रेलिया की तुलना में ज़्यादा है, तो क्यों है? What are the general principles और उस पर कुछ स्पेसिफिक केसेस हैं, तो ये केस बेस्ड और कंपैरेटिव स्टडीज इस पे पॉपुलेशन जेनेटिक्स पे हो सकती है। लेकिन इसके जो कुछ बेसिक पैरामीटर्स है उसको हमको समझना पहले जरूरी है। दूसरी बात की मैनेजमेंट ऑफ पॉपुलेशन, वो पॉपुलेशन ऐसा नहीं है, पॉपुलेशन की भी कोई लिमिट होती है कि वो किस रेट से ग्रो करेगा। ये डिपेंड करता है कई फैक्टर्स पे कि उसका रेट ऑफ ग्रोथ क्या होगा, उसका सर्वाइवल रेट क्या होगा, उसका एज स्ट्रक्चर क्या होगा, सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक एट्रीब्यूट्स होते हैं, मतलब उसके कुछ लाक्षणिक गुण होते हैं पॉपुलेशन के, पहले तो हम उसका स्टडी करेंगे। और प्रैक्टिकल गोल इस सबको पढ़ने का ये होता है कि जब पॉपुलेशन बढ़ जाता है तो ऑब्वियस ही बात है कि वो रिसोर्सेज पे एक बर्डन आएगा, और रिसोर्सेज पे बर्डन आएगा मतलब होगा क्या कि उसमें कुछ स्पीसीज जो होंगे वो सर्वाइव नहीं कर पाएँगे और वो इंडेंजर हो जाएँगे। और डिक्रीज पॉपुलेशन साइज, जो पॉपुलेशन साइज डिक्रीज क्यों होता है, या उसका जो पॉपुलेशन साइज को मेंटेन करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, और ख़ास तौर से जो ह्यूमन पॉपुलेशन के लिए तो एक लार्ज स्केल पर पूरी दुनिया में सोचा ही जाता है और बहुत सारे अर्थ समिट और दूसरी चीज़ें होती हैं, इसलिए कि हम पर्यावरण को किस प्रकार से संरक्षित रखें और अपने पॉपुलेशन को आप अक्षुण्ण रखें कि ह्यूमन स्पीसीज जो है, ह्यूमन रेस दुनिया से ख़त्म नहीं हो जाए। लेकिन बेस बेस इसके अलावा जो कुछ छोटे-छोटे एंटरप्राइजेज हैं, जैसे मान लीजिए फिशरीज मैनेजमेंट है या क्या कहते हैं जैसे पोल्ट्री है, तो वहाँ पर कौन से फैक्टर हैं जो पॉपुलेशन को रेगुलेट करते हैं, उसको भी हमें ध्यान देना पड़ता है, उसको हम, उससे हम अच्छा यील्ड ले सकते हैं। लेकिन अभी हमारा गोल जो पॉपुलेशन का है, दैट हमारा गोल अभी सिलेबस के हिसाब से बस इतना है कि what are the general principles that regulates the size of population, what are the characteristic attributes of the population, हमको यही पढ़ना है सिलेबस में। तो देखिए फैक्टर जिससे कि पॉपुलेशन साइज इन्फ्लुएंस होगा, पहली चीज़ है एबायोटिक फैक्टर। जाहिर सी बात है कि सनलाइट सबको चाहिए, एक एम्बिएंट टेम्परेचर, टेम्परेचर का रेंज जिसमें कि वो रह सके सबको चाहिए। अगर आज दुनिया का पॉपुलेशन एवरेज जो दुनिया का जो मैं जो हमें हमारे पास एटमॉस्फेयर है, उसमें अगर अचानक से उसका एवरेज टेम्परेचर 10 डिग्री नीचे चला जाए तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, या 10 डिग्री ऊपर चला जाए जो एवरेज टेम्परेचर है तो वो दुनिया के आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन को ख़त्म कर देगा। उसके बाद प्रेसिपिटेशन, बारिश कितनी होती है, वाटर कितना होता है, सॉइल कैसा है, न्यूट्रिएंट कैसा है, और उसके लिए जो भोजन बनाने के लिए जो एक सस्टेनेबल नेचर जो नेचुरल रिसोर्सेज चाहिए वो किस प्रकार के हैं। तो these are the abiotic factors that actually regulates the size and shape of the population. Biotic factors क्या होते हैं कि भाई इसका फूड या प्रे है या नहीं है। अगर मांसाहारी है तो उसको अपना शिकार चाहिए, जैसे यहाँ देखिए this is the predator, और अगर ये इसको शिकार नहीं मिलेगा तो ये पॉपुलेशन खत्म हो जाएगी। लेकिन शिकार भी पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध रहे इसके लिए आवश्यक ये है कि ये जो स्पीसीज है, जो शाकाहारी प्राणी है, इसको पर्याप्त मात्रा में न्यूट्रिशन मिले और इसकी संख्या भी पर्याप्त रहे, क्योंकि अगर जो शिकार है इसका पॉपुलेशन खत्म हो जाएगा तो जो शिकारी है उसका पॉपुलेशन भी खत्म हो जाएगा। कॉम्पिटिटर्स कितने हैं, जैसे देखिए यहाँ पर अब ये शिकार है तो शिकार मान लो इस जानवर ने शिकार किया इसका, फिर ये छोड़ के भाग जाएगा तो दूसरे इसके कॉम्पिटिटर, इसके एवेंजर गिद्ध वगैरह हैं, ये आकर के इसको खा जाएंगे तो इसको नुकसान हो जाएगा। तो प्रीडेटर्स हैं कि नहीं है, पैरासाइट्स हैं, डिजीज है, ये सारी चीज़ें जो बायोटिक फैक्टर्स होती हैं। और इंट्रिंसिक फैक्टर किसी भी पॉपुलेशन की जो होती है वो होता है उसका एडेप्टेशन, यानी कि अनुकूलन, कि वो बदलते हुए वातावरण के हिसाब से, बदलते हुए जो इकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं या क्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं, बदलते हुए जलवायु के हिसाब से या फूड रिसोर्स के हिसाब, हिसाब से जो पॉपुलेशन है अपने को एडजस्ट कर पाता है कि नहीं। कि अगर मान लीजिए उसका फूड एक टाइम में कम हो गया तो जाहिर सी बात है वो माइग्रेट करके उनको दूसरी जगह जाना पड़ेगा। बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स हैं जो हिंदुस्तान में आते हैं। आपको Sirohi में बहुत सारे बर्ड्स के पॉपुलेशन है जो मंगोलिया और चीन और वहाँ से मतलब हिमालय के पार से आते हैं और आ करके विंटर के टाइम में यहाँ रहते हैं। समर जब शुरुआत होती है उससे पहले चले जाते हैं, क्योंकि विंटर में उन प्रदेशों का जो ताप, तापमान है वो चला जाता है माइनस ट्वेंटी माइनस थर्टी के आसपास, वहाँ सर्वाइव करना मुश्किल है, फूड मुश्किल है, तो वो विंटरिंग के लिए यहाँ चले आते हैं। फिर यहाँ की जो गर्मी है वो बर्दाश्त से बाहर है तो वापस वो अपने नेटिव प्लेसेस पे चले जाते हैं। तो इस प्रकार का एडेप्टेशन जो है उस पॉपुलेशन को सर्वाइव करने में मदद देता है। पॉपुलेशन को डिस्क्राइब करते तो पॉपुलेशन की रेंज क्या है, रेंज मतलब कि उसका जो विस्तार है, उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कितना है, है ना। और ये जैसे देखिए ये चिड़िया है, इसका जो इमिग्रेशन है ये अफ्रीका से हुआ था और अब ये साउथ अमेरिका में इसकी अच्छी खासी पॉपुलेशन है। स्पेसिंग कैसी है? स्पेसिंग देखिए, जैसे एक एक स्पेसिंग आपको ये दिख रही है, यहाँ पेंगुइन है भरे हुए, कितने पास पास में है और अभी ये मतलब ये ओवर क्राउडेड है। तो इस प्रकार की स्पेसिंग है या ऐसी स्पेसिंग स्पेसिंग है जहाँ की मतलब हालाँकि ये भी क्लम्प भी कहलाएगा, लेकिन ये थोड़े से दूर दूर हैं, इनके आसपास स्पेस है। तो उसकी स्पेसिंग कैसी है, पॉपुलेशन डेंसिटी कैसी है, साइज ऑफ पॉपुलेशन कैसा है, ये सारी चीज़ें इन्हीं पैरामीटर्स के आधार पर हम देखते हैं कि जो पॉपुलेशन है उसका कैरेक्टरिस्टिक एट्रीब्यूट्स क्या है। ज्योग्राफिकल लिमिटेशन होते हैं, जैसे ये तो पहले हम डिस्कस कर चुके हैं कि टेम्परेचर है, रेनफॉल है, फूड है, प्रेडेटर्स है, these are the factors that actually regulates the population. और उसमें होता यह है कि जो बायोम है, जो जो जीव मंडल है, वहाँ पर किस प्रकार से वो प्राणी एडेप्ट करता है अपने आप को। तो जैसे कि ये रेन फॉरेस्ट का रीजन है, वहाँ पर ये जो पैरोट्स हैं वो कैसे सरवाइव करते हैं, या जो पोलर बियर है यहाँ पर कैसे सरवाइव कर रहा है, ये पोलर जो रीजन में, आर्कटिक और अंटार्कटिक में, वहाँ जो रेंज है, हालाँकि ये सारी चीज़ें आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन चूंकि मैं पॉपुलेशन डिस्कस कर रहा हूँ तो इसको मैं बता दे रहा हूँ आपको। तो रेंज है तो उसका एलिवेशन एलिवेशन कितना है, मतलब किस ऊंचाई तक रह सकता है कोई, है ना, या किस टेम्परेचर के रेंज में रह सकता है। जैसे धरती से दो किल, एक किलोमीटर पे, दो किलोमीटर पे, तीन किलोमीटर पे जो रहने वाले पॉपुलेशन है उसमें देखिए कि ये सबसे जो ग्राउंड फ्लोर पे कौन रह रहे हैं, ग्रासलैंड हैं या डेजर्ट स्क्रब हैं, थोड़ी सी ऊंचाई पर एक किलोमीटर पर वुडलैंड्स पाया जाता है, उसके ऊपर कॉनिफर फॉरेस्ट हैं, स्प्रूस फर फॉरेस्ट हैं, और सबसे ऊपर जो होता है टुंड्रा रीजन है, अल्पाइन जो कि ध्रुवीय प्रदेशों में पाया जाता है, इनको बहुत ठंडी जगह है, यहाँ पर सारे सरवाइव नहीं कर सकते। तो जाहिर सी बात है कि जो स्प्रूस फर है उसका जो रेंज है ये करीब करीब दो से तीन किलोमीटर है। ये जो टुंड्रा के जो वनस्पति हैं इनका जो रेंज है तीन किलोमीटर से ऊपर है। स्प्रूस फर वगैरह फॉरेस्ट है या अल्पाइन टुंड्रा है, ये तीन किलोमीटर से ऊपर के एलिवेशन पे रहते हैं। तो उसी प्रकार से जैसे कोई सपोज करो हम कैमल की बात करें तो उसका हम जानते हैं कि रेंज जो होता है वो नॉर्मली डेजर्ट रीजन में है, तो आपको कैमल जो है वो नॉर्थ ईस्ट में या बिहार में, बंगाल में, तमिलनाडु में नहीं पाया जाएगा, ठीक है। तो हर पॉपुलेशन का, हर जानवर का जो पॉपुलेशन होता है उसका एक रेंज होता है, और उसमें होता है कि अगर पॉपुलेशन रिस्क में आ जाते हैं तो क्या होते हैं, एंडेंजर्ड स्पीसीज हो जाते हैं। और इसके लिए बहुत लंबा चैप्टर है वैसे तो कि हम जो रेड डेटा बुक के हिसाब से अलग अलग कैटेगरी के जानवर हैं, जो कुछ कुछ जो हैं वो बिल्कुल ही जिनके प्रति कंसर्न नहीं होना चाहिए कि वो जिंदा रहेंगे नहीं रहेंगे, कुछ जो होते हैं वो संकटग्रस्त हैं, कुछ एंडेंजर्ड हैं, कुछ क्या कहते हैं on the verge of extinction है, कुछ एक्सटिंक्ट हैं। तो इस प्रकार से अलग अलग कैटेगरी है। जो एंडेंजर्ड स्पीसीज कुछ यहाँ पे दिखाए गए, जैसे हवाइन कीवी बर्ड है या एक महोगनी ट्री है। यहाँ पर देखिए डेविल शू पब फिश है नॉर्थ अमेरिका में। यहाँ पर जो क्या कहते हैं चाइना के रीजन में इरोमोट कैट है। यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलियन और न्यूजीलैंड के रीजन न्यू न्यू गिनिया ट्री है, कंगारू है। साउथ अफ्रीका में नॉर्दर्न वाइट राइनोसिरस हैं। तो ये सारे अब एंडेंजर्ड हो चुके हैं because कि वहाँ पर कंपटीशन आ गए, उनके जो फूड रिसोर्सेज ख़त्म हो गए या प्रे ख़त्म हो गए या क्लाइमेटिक कंडीशंस में ऐसा चेंज आ गया। जैसे क्लाइमेटिक कंडीशन भी चेंज हो जाएगा ना तो उसमें फ़र्क पड़ जाता है। जैसे अभी हमने इससे पहले जो इकोलॉजी में एक चैप्टर आपको बताया था, उसमें हमने आपको बताया था कि किस प्रकार से अगर क्लाइमेट में चेंज हो जाता है तो जो फ्लाई कैचर चिड़िया है उसको समय से भोजन नहीं मिल पाता, या रेनडियर है उनको जिस सीजन में खाना चाहिए वहाँ चूँकि टेम्परेचर उस हिसाब से आ, कम नहीं हुआ तो इसकी वजह से उसको भोजन नहीं मिल पाता। तो मतलब अगर टेम्परेचर में ऊपर नीचे हो गया, क्लाइमेटिक कंडीशन ऊपर नीचे होता है, तो फिर एक पर्टिकुलर सीजन में अगर किसी जानवर को खाना नहीं मिले तो उसके पॉपुलेशन की डेंसिटी ख़त्म हो सकती है। अब ये इंपॉर्टेंट है, इस पर सवाल आ सकते हैं कि what kind of population spacing you found in the nature, you find in the nature, right. तो एक होता है क्लम्प्ड। क्लम्प्ड मतलब एक ही जगह पर एग्रीगेट हो गए, है ना, ये क्लम्पिंग हो रही है। तो इस प्रकार का जो क्लम्प पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा कॉमन ये क्लम्प वाला ही है। नॉर्मली जहाँ भी रहता है, अब ऐसा नहीं होगा कि अगर Sirohi जिला है तो उसके हर 10 मीटर पर एक एक आदमी नहीं है। Sirohi शहर बसा हुआ है, फिर बीच में गैप है, उसके बाद फिर रामपुरा आएगा या उसके बाद कलंदरी आएगा, या फिर अगर इधर की तरफ चलें तो उसके बाद पहाड़ी आएगा, फिर शिव। कहने का मतलब ये है कि जो बीच बीच में ऐसा ज़्यादातर जो पॉपुलेशन इसमें क्लम्पिंग ज़्यादा दिखाई पड़ती है, मतलब एक जगह पर जमाव ज़्यादा रहता है और वो कई हिसाब से अच्छा है, क्योंकि ख़ास तौर से जो ह्यूमन पॉपुलेशन है उसमें तो जो प्रोफेशंस हैं, एक अलग अलग प्रोफेशन के रोज लोग एक जगह पे रहते हैं तो उसका उसकी कहानी अलग है। लेकिन जो जानवर भी हैं अपने नेचुरल प्रेडेटर से बचने के लिए और आपस में सहयोग करने के लिए, किसी दूसरे स्पीसीज के कंपटीशन से बचने के लिए, अक्सर इनका जो पॉपुलेशन होता है वो क्लम्प्ड ही होता है, ठीक है। दूसरा जो है एक मतलब क्लम्प मतलब एक जगह पे जमा है, बीच में थोड़ा सा गैप है। जो यूनिफॉर्म पॉपुलेशन है ये नॉर्मली नेचर में तो ऐसे कम मिलता है, लेकिन ख़ास तौर से जब मान लीजिए अब आपने अगर गेहूँ की या धान की का, का जो रोपाई देखा हो, जहाँ उसके पौधे रोपे जाते हैं तो एक डिस्टेंस में रोपे जाते हैं खेत के क्षेत्र में। ऐसा नहीं होता कि उसको कहीं भी बीज को छिड़क दिया जाता है, उसमें क्या होता है, लाइन बनाई जाती है बाकायदा और उस लाइन को बना करके पौधे लगाए जाते हैं। तो इस प्रकार से जो रेगुलर है, ये मैनेज्ड इकोसिस्टम जो होता है, जहाँ क्रॉपलैंड होते हैं वहाँ पर पाया जाता है। और जो रैंडम है, रैंडम मतलब कहीं भी कैसे भी पॉपुलेशन, तो ये रैंडम वाला जो है ये नेचर में थोड़ा सा रेयर ही होता है, कम होता है। ये जो स्पेसिंग है, ये ये एक्चुअली ये बताता है कि जो एनवायरमेंटल एसोसिएशन या सोशल इंटरेक्शन जो है पॉपुलेशन के जो के जो इंडिविजुअल्स हैं, जो जो एक पॉपुलेशन में जितने जीव हैं, मान लीजिए कि कोई चिड़िया का पॉपुलेशन है, से फॉर एग्जांपल लैपविंग है, या मान लीजिए कोई मछलियों का पॉपुलेशन है, या फिर कोई दूसरे मैमल्स का पॉपुलेशन है, लायंस का पॉपुलेशन है, या फिर मंकीज का पॉपुलेशन है, तो ये जो स्पेसिंग है, उनके जो जो इनका जो गृह क्षेत्र है, उसकी जो क्लम्पिंग है, जो उनका गृह क्षेत्र है, वो किस प्रकार के गृह क्षेत्र हैं, उनका जो स्पेसिंग किस प्रकार से होती है, डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से होता है, वो चीज़ जो है ना, ये अपने आप में ये दिखाता है कि उनके बीच सोशल इंटरेक्शन कैसा है। अगर जैसे कि मान लीजिए शेर जो होते हैं नॉर्मली बहुत सारे शेर एक साथ आपको नहीं मिलेंगे, टाइगर पर्टिकुलरली, लायंस के तो फिर भी हर्ड होते हैं, टाइगर्स ज़्यादातर अकेले रहना पसंद करता है, बहुत सारे ऐसे जीव हैं। तो इस प्रकार के जो होंगे वो वो थोड़ा कहीं भी मिल जाएँगे, वो रैंडम टाइप हो जाएगा, लेकिन वो रेयर टाइप है। ज़्यादातर में जो होता है क्लम्प्ड होता है, और क्रॉप लैंड जहाँ भी होता है, मैनेज क्रॉप लैंड, वहाँ पर यूनिफॉर्म होता है। जैसे ये देखिए, ये क्लम्प्ड पैटर्न है, क्लम्प्ड पैटर्न है, है ना। ये फ्लेमिंगो चिड़िया है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कोई बियर, बियर नहीं है, ये कोई या कोई पहाड़ी गाय वगैरह है, ठीक है। यहाँ मछलियों मछलियों का बाकायदा एक स्कूल होता है, ठीक है। तो ये जो है ये सबसे ज़्यादा कॉमन जो होता है क्लम्प पैटर्न है। यूनिफॉर्म जो है ये ये इसमें टेरिटोरियलिटी होती है एक टेरिटरी में, और इस प्रकार का जो गैदरिंग होता है ना, ये ये गैदरिंग नॉर्मली रेयर ही होती है। किसी भी, जब मान लीजिए कि ये स्वार्मिंग है किसी चिड़िया की या कुछ ऐसी चीज़ें हैं, तो ये ये नॉर्मली कम, कम दिखाई पड़ती हैं। लेकिन अभी क्या है कि पेंगुइन आए हुए हैं सारे अपने अपने जहाँ आवासीय क्षेत्र है वहाँ से निकल करके समुद्र के किनारे आए हुए हैं, तो इसलिए आपको यूनिफॉर्म दिख रहा है। लेकिन एक्चुअली ये पॉपुलेशन इस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होता। ये यूनिफॉर्म तब होता है जब कोई क्रॉपलैंड। तो ये तीन प्रकार के हमने देखे कि स्पेसिंग होती है। फिर जो पॉपुलेशन डिनामिक्स है, मतलब पॉपुलेशन में बदलाव किस किस प्रकार से आ सकता है, तो उसके कुछ कैरेक्टर्स हैं और उसकी चर्चा हम करेंगे। बेसिकली जो Population Ecology में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज पढ़नी है और आपको आपके सिलेबस के हिसाब से, that is population dynamics, क्योंकि ये पॉपुलेशन के सारे एट्रीब्यूट्स को बताता है। तो उसकी साइज क्या है, उसकी डेंसिटी क्या है, मतलब घनत्व क्या है पॉपुलेशन का, डिस्पर्सल अभी आपने देखा स्पेसिंग वो कैसा है, इमिग्रेशन की बाहर से कुछ कुछ कोई कुछ लोग उस वहाँ आ रहे हैं, कर रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। ये इमिग्रेशन मतलब उस क्षेत्र से, उस नेटिव प्लेस से कहीं कोई बाहर जा रहा है कि नहीं जा रहा है, बर्थ रेट क्या है, मॉर्टेलिटी या डेथ रेट क्या है, सर्वाइवरशिप कितनी है कि अगर मान लो 100 इंडिविजुअल पैदा होते हैं तो रिप्रोडक्टिव एज तक कितने पहुँचते हैं, उसको हम कहते हैं सर्वाइवरशिप। तो ये सारी चीजें हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले पॉपुलेशन का साइज है। पॉपुलेशन का साइज देखिए चार चीजों पे निर्भर करता है कि उसमें बर्थ कितना हो रहा है, कि बर्थ के जरिए जन्म दर क्या है, और जन्म दर के जरिए एक लिमिटेड टाइम में मान लीजिए प्रति महीने, प्रति सप्ताह, प्रति वर्ष, एक लिमिटेड टाइम में कितनी, कितने इंडिविजुअल जुड़ रहे हैं और इमिग्रेट करके कितने आ रहे हैं, कि किसी दूसरे भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाले, ये पॉपुलेशन का जो क्षेत्र है, टेरिटरी है, उससे दूसरी जगह रहने वाले जो इंडिविजुअल्स हैं वो कितने इमाइग्रेट कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है ये दोनों पॉपुलेशन को बढ़ाएँगे, ठीक है। दूसरी तरफ इमिग्रेशन है। इमिग्रेशन मतलब वहाँ से कितने लोग निकल करके बाहर जा रहे हैं और कितनी डेथ हो रही है, ठीक है। तो ये जो होता है ये जाहिर सी बात है पॉपुलेशन के को कम करेगा। तो ये चारों चीजें आपस में बैलेंस होती हैं और एक पॉपुलेशन का जो साइज है उसको ऐसे मैनेजेबल रखा जाता है कि एनवायरनमेंट में या जहाँ पर भी नेचुरल सेटअप में वो रह रहे हैं, उनका जो हैबिटेट है वहाँ के जो भी नेचुरल रिसोर्सेस है उन पर ज़्यादा बर्डन नहीं पड़े, क्योंकि उनको अगर ज़्यादा बर्डन हो जाएँगे तो क्या होगा, पॉपुलेशन धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा, एक्सटिंक्ट हो जाएगा। तो जैसे मैंने कहा कि इमिग्रेशन और बर्थ और इधर माने डेथ और इमिग्रेशन, तो ये चारों जो फैक्टर्स हैं ये एक्चुअली पॉपुलेशन साइज को डिटरमिन करते हैं और साथ-साथ इसके डेंसिटी को भी, घनत्व की प्रति किलोमीटर कितने इंडिविजुअल्स रह रहे हैं, प्रति वर्ग मीटर या प्रति 10 मीटर उस प्रजाति के या उस पॉपुलेशन के कितने इंडिविजुअल्स, कितने प्राणी वहाँ पर हैं।
जो ग्रोथ रेट को प्रभावित करने वाला जो कारक होता है, कि उनके जो उनकी जो पॉपुलेशन की जो वृद्धि दर है उसको प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? एक तो सेक्स रेशियो। सेक्स रेशियो मतलब फीमेल वर्सेस मेल कितने हैं, जनरेशन टाइम कितना है। अब जनरेशन टाइम मान लीजिए कि कोई जानवर है जो 10 साल में एक बार रिप्रोड्यूस करता है, कोई 5 साल में करता है, कोई अब ये जो खरहे होते हैं ये हर महीने ही रिप्रोड्यूस करते हैं जो खरगोश होते हैं। दूसरी की उसमें क्या फीमेल का जो रिप्रोडक्टिव एज है वो क्या है कि फीमेल मतलब मान लीजिए कि कोई फीमेल है वो या कोई भी जो इंडिविजुअल्स हैं वो किस एज के बाद रिप्रोडक्टिव होते हैं, कि जन्म के छः महीने के बाद होते हैं, साल भर के बाद होते हैं, दस साल के बाद होते हैं, पंद्रह साल के बाद होते हैं, बीस साल के बाद होते हैं। फिर उनकी जो जनन दर है वो क्या है, उनका क्लच साइज क्या है। क्लच साइज मतलब एक बार में कितने बच्चे जन्म लेते हैं। जैसे जैसे बकरी है या खरगोश है, उसमें क्या होता है एक, एक साथ तीन तीन चार चार बच्चे का जनन होता है। लेकिन ज़्यादातर जो एनिमल्स है उसमें आप देखते हो एक बार में एक ही बच्चे का जन्म होता है, खासतौर से जो मैमल्स हैं उसमें, ठीक है। अधिकता अधिकांश मैमल में जो क्लच साइज होता है वो कम होता है और उस उसमें मैमल्स में ही बहुत सारे ऐसे होते हैं क्लच साइज ज़्यादा भी होता है। फिर एज स्ट्रक्चर, एज स्ट्रक्चर देखेंगे कि जन्म के पश्चात कितने जो है रिप्रोडक्टिव एज में पहुंच पाते हैं या पॉपुलेशन का कितना परसेंट इंडिविजुअल, कितने प्रतिशत उस पॉपुलेशन के जीव हैं जो रिप्रोडक्टिव एज में हैं। और ये सारी चीज़ें जो हैं ये जैसे देखिए यहाँ एक लाइफ टेबल बनाया गया है, यहाँ एज लिखा हुआ है जीरो से एक और यहाँ नौ से दस लिखा हुआ है। इसमें नंबर ऑफ, जब वर्ष की शुरुआत हुई थी तो कितने एलाइव इंडिविजुअल थे, जैसे जीरो से एक, एक साल तक के तीन सौ सैंतीस थे, दो सा, एक से दो साल वाले दो सौ बावन थे, दो से तीन साल वाले एक सौ सत्ताईस थे, तीन से चार साल वाले सिक्सटी सेवन थे, चार से पाँच साल वाले, और सबसे बड़ी बात कि नौ से दस साल वाले बाला सिर्फ एक ही है। मतलब इसमें यह है कि कि शुरू में इनका जो जनन दर तो काफ़ी अच्छी है लेकिन सर्वाइवल उतनी अच्छी नहीं है। और दूसरी बात कि इनका जो लाइफ स्पैन है वो भी ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा है, मतलब पाँच साल के आसपास का, पाँच छः साल के आसपास इनका जो लाइफ स्पैन या जीवन काल दिख रहा है, ठीक है। इससे दो तीन बातें, अगर आप इस टेबल को ही ध्यान से देखें, दो तीन बातें कि देखिए जन्म के टाइम में तीन सौ सैंतीस थे, लेकिन एक से एक साल तक तो तीन सौ सैंतीस थे, हो सकता है इससे ज़्यादा का जन्म हुआ हो।
फिर दो साल तक में करीब करीब सौ कम हो गए, तीसरे साल उसमें से सवा सौ और कम हो गए। मतलब आप देखिए कि यहाँ तो सौ कम हुए, यहाँ करीब करीब आधा हो गया और यहाँ फिर आधा हो गया। मतलब इसके बाद क्या है, पॉपुलेशन आधा कम हो जा रहा है हर साल। फिर क्या है कि उसमें जो पॉपुलेशन है, अगर इसको मान लो तीन सौ सत्तावन, जो स्टार्ट ऑफ पॉपुलेशन को हमने अगर वन माना तो डेथ कितने हुए? 207, मतलब तीन सौ सैंतीस थे, उसमें 260 की डेथ डेथ हो गई, तो death rate is very high. ये देखिए, इसी वजह से क्या है कि पॉपुलेशन में इतनी ड्विंडलिंग हो रही है, पॉपुलेशन इतना जल्दी से कम हो रहा है, क्योंकि पहले साल डेथ रेट रेट इसकी थी 61, मतलब तीन सौ सत्तावन में से 207 मर गया, मतलब 61 की डेथ रेट है। दूसरे साल दो सौ बावन में से 125 मर गए, मतलब 50 परसेंट के आसपास है। यहाँ तीसरे साल 127 में से 60 मर गए, तो 47 परसेंट। और सबसे ये चूंकि ये तो सैंपल साइज कम है, चार है, इसीलिए इसमें से अगर तीन मर गए तो बहुत ज़्यादा हो गया। लेकिन शुरुआती वर्षों में आप देखिए डेथ रेट बहुत ज़्यादा है, लेकिन धीरे धीरे डेथ रेट कम हो रहा है समय के साथ, ठीक है। और इसी डेथ रेट की वजह से जो बचने वाला पॉपुलेशन है वो हम देखेंगे सर्वाइवरशिप के डेटा में, और एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी है, तो आ, मतलब एक साल तक जो है, मतलब जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो करीब करीब वन पॉइंट थ्री ईयर्स है, दूसरे साल में वन पॉइंट फाइव ईयर्स है, और ये फीमेल का है और ये मेल का है, ठीक है। तो अब देखिए फीमेल में जो डेथ रेट थी दैट वाज 0.61, मेल में था 0.65। पॉपुलेशन करीब करीब शुरुआत के साल में एक से दस, सॉरी जीरो से एक साल में करीब करीब बराबर थे, वहाँ तीन सौ सैंतीस थे, यहाँ 349 था। उसी प्रकार से दूसरे साल दो सौ बावन, दो सौ अड़तालीस, मतलब देखा जाए तो डेथ रेट भी करीब करीब समान है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी, अब लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है ना, इस आंकड़े से जो निकाली गई है कि, कि, कि कितने साल तक वो जीव जिंदा रह सकता है, मतलब तो उसमें देखिए लाइफ एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेंसी जो है वो मेल में अपेक्षाकृत फीमेल से कम है, अगर आप ध्यान दीजिए। मतलब मेल की डेथ जल्दी होगी और फीमेल की बाद में होगी। जैसे देखिए यहाँ पर ये ग्राफ बहुत अच्छे से समझाया गया है कि जब टाइम जीरो था, एज जब जीरो था, तो जन्म के समय जब उस साल के शुरुआत में जो कुल जन्म हुआ उसमें जीरो एज वाले मान लीजिए एक हजार थे, लेकिन धीरे धीरे आप देखिए कि चार साल के बाद करीब पांचवें साल तक में मेल्स की पॉपुलेशन आ गई बिल्कुल हजार से कहाँ चले गए, ये हालाँकि ये लॉग स्केल है, ठीक है? तो लॉग स्केल के हिसाब से भी देखा जाए तो करीब करीब इसमें कित, कित, कितनी कमी आ गई, है ना? कि अगर लॉग हंड्रेड करें तो दो होगा, लॉग वन थाउज़ेंड करें तो तीन होगा। तो कहने का मतलब ये है कि मेल जो है वो पाँचवें साल में इस जगह पे आया, जबकि जो फीमेल है उसको इस जगह पर आने में कित, कितने साल लगे? उसको लगे करीब करीब नौ साल। मतलब सेम, मतलब हजार मेल थे, हजार फीमेल थे, तो मेल जो है वो वो तो करीब करीब ज़ीरो के आसपास या एक के आसपास आ गया पाँचवें साल में, फीमेल जो आ रही है वो नौवें साल में आ रही है। मतलब ज़ाहिर सी बात है कि जो फीमेल का सर्वाइवल रेट या लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है वो इस एनिमल के लिए जो क्या नाम है इसका, बेल्डिंग ग्राउंड स्क्वेरल, इस स्क्वेरल में, इस गिलहरी में जो फीमेल की लाइफ एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेंसी है वो ज़्यादा है, ठीक है। अब ये है कि ये इसको कहते हैं एज स्ट्रक्चर। ये हर पॉपुलेशन का एज स्ट्रक्चर अलग अलग होता है। जैसे आपने प्रधानमंत्री मोदी जी का भाषण सुना होगा कि भारत जो है वो युवा देश है, क्योंकि ज़ीरो से लेकर के तीस साल या पैंतीस साल के के एज वाले करीब सिक्सटी सेवेंटी परसेंट का पॉपुलेशन जो ऐसा है जिसकी उम्र तीस से पैंतीस साल तक है, यानी कि या, या 25 से 35 साल के बीच में युवा लोग अभी हमारे यहाँ ज़्यादा हैं। तो होता क्या है कि इसमें ये देखते हैं कि प्री रिप्रोडक्टिव एज में कितने हैं। ये ग्रीन वाला जो आप देख रहे हो, this is pre reproductive age, मतलब ये वो एज है जहाँ पर कि वो मनुष्य है या कोई भी पॉपुलेशन है वो रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा है। ये रिप्रोडक्टिव एज है और ये पोस्ट रिप्रोडक्टिव एज है, ठीक है। तो देखिए कि प्री रिप्रोडक्टिव एज में में मतलब ये जो एज दिखाया गया है, मतलब ज़ीरो से चार, ज़ीरो से चौदह तक की एज में इतने इतने इंडिविजुअल्स हैं, है ना। ज़ीरो से चार वाले इतने हैं, पाँच वाले इतने हैं। ये प्री रिप्रोडक्टिव एज है चौदह तक। चौदह के बाद रिप्रोडक्टिव एज आ जाता है और ये रिप्रोडक्टिव एज माना गया है यहाँ पर थर्टी नाइन के आसपास, हालाँकि इसको बढ़ा भी सकते थे। तो ये धीरे धीरे कमता है। तो ये जो शेप है इसको हम कहेंगे अपराइट ट्रायंगल है, ये पिरामिड शेप है। ये जो शेप है ना, ये ये इसमें थोड़ा क्लियर नहीं है, ये जैसे ये कीनिया का, ये इस तरह का जो होगा ये रैपिड ग्रोथ वाला है, क्योंकि इसमें लगातार जो है ना, इसमें बूढ़ों का पॉपुलेशन कम है, यंग लोगों का ठीक ठाक है और बच्चों का पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। तो इस प्रकार का जो पॉपुलेशन होता है उसकी ग्रोथ रेट हमेशा तेज होगी। दूसरा जो है ये अर्न शेप है। अर्न शेप मतलब अर्न शेप नहीं कहेंगे इसको, क्या कहेंगे, नहीं, अर्न, हाँ, अर्न शेप, अर्न शेप मतलब उल्टा मटका रखा हुआ है। तो इसमें देखिए यहाँ पर क्या है कि जो बच्चों की पॉपुलेशन से ज़्यादा यंग लोगों की पॉपुलेशन है, तो ये थोड़ा सा स्लो ग्रोथ होगा इसकी तुलना में, क्योंकि अब धीरे धीरे क्या होगा कि जब ये ये जब सारा जो यंग जनरेशन है धीरे धीरे बूढ़ा होगा, उसके लिए उतने यंग यंग लोग या रिप्रोडक्टिव एज के लोग आएँगे नहीं, सो इसका जो फ्यूचर ग्रोथ रेट है वो स्लो है। और ये जो है ना, ये उल्टा है, मतलब उल्टा पिरामिड के तरह है। इस प्रकार में होता क्या है कि ग्रोथ रेट बिल्कुल ही जीरो हो जाती है, क्योंकि यहाँ के ज़्यादातर जो पॉपुलेशन के लोग हैं वो बूढ़े हैं, रिप्रोडक्टिव एज में कम है और प्री रिप्रोडक्टिव फेज में तो बहुत ही कम है। तो ये जो बिल्कुल ये इटली का ये ग्रोथ जीरो जैसा ग्रोथ रेट है, इसको मैं अगले ग्राफ में दिखाता हूँ और क्लियर होगा। जैसे ये एक एक्सपेंडिंग पॉपुलेशन है, ठीक है, दूसरा स्टेबल पॉपुलेशन है और तीसरा डिक्लाइन, मतलब ये डिक्लाइनिंग है। मतलब होता क्या है कि इसमें, ये आपकी किताब में देख लीजिएगा, इसको दिखाया गया है, ये उल्टे घड़े की, ये इस प्रकार का पॉपुलेशन है और ये ये अर्न शेप, ये उल्टे घड़े की तरह है। मैं आपको बता दूँ कि इसको जो एज स्ट्रक्चर है, एक तो पिरामिड शेप होता है, एक बेल शेप होता है, एक अर्न शेप होता है। तो ये ये जो था ये पिरामिड शेप है। पिरामिड शेप जो होगा उसकी ग्रोथ रेट काफ़ी हाई होगी क्योंकि इसमें प्री रिप्रोडक्टिव फेज बहुत ज़्यादा है। उसके बाद होता है बेल, बेल मतलब घंटी, ये इस प्रकार का जो होता है घंटी नुमा, ये बेल शेप होगा, ठीक है। इसमें प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव करीब करीब बराबर हैं, तो इसके ग्रोथ होगा लेकिन इसकी इसकी जैसा नहीं होगा। जैसे ये इंडिया इंडिया का ये कंडीशन है। और एक होता है आर्न, मतलब उल्टा मटके की तरह। इसमें होता क्या है कि जो प्री रिप्रोडक्टिव फेज बहुत ही कम है और ऑब्वियस ही बात है कि ये करीब करीब जीरो ग्रोथ रेट को दर्शाएगा। तो एज स्ट्रक्चर से भी उस पॉपुलेशन के फ्यूचर में ग्रोथ करने की कितनी का कितना स्कोप है ये पता चलता है। उसके बाद ये देखिए, ये सर्वाइवरशिप कर्व है, मतलब ये कि एक हजार में कितने सर्वाइव करते हैं। शुरू में मान लीजिए हजार इंडिविजुअल थे, तो अब एज है, है ना, maximum percentage of maximum life span. जैसे देखिए, जैसे जैसे ये टाइम लाइफ ये टाइम जा रहा है इधर, तो अब देखिए ऑयस्टर है, ये टाइप थ्री। सर पहले टाइप वन की बात करते हैं, जैसे मैन है तो आदमी में क्या होता है कि डेथ रेट इसकी कब है, पोस्ट रिप्रोडक्टिव ईयर्स में, ठीक है, पोस्ट रिप्रोडक्टिव ईयर्स में मतलब, लेकिन शुरू में इसका सर्वाइवर सर्वाइविंग अच्छा है, और अच्छा इसलिए है कि ह्यूमन पॉपुलेशन है, उसने अपने लिए मेडिकल सुविधाएँ इतनी विकसित कर ली और अपने कंडीशन को समझता है कि उसको ज़िंदा रहने के लिए क्या चाहिए, नेचुरल रिसोर्सेज को मैनिपुलेट करता है। तो इस वजह से क्या है कि कुछ हद तक ये अपने रिसोर्सेज को कंट्रोल करते हैं। इस वजह से क्या होता है कि इसका प्री और रिप्रोडक्टिव फ़ेज़ में तो इसका पॉपुलेशन उतना कम नहीं होता और मतलब क्या कहिए कि इसका जो मॉर्टेलिटी है, इनिशियल मॉर्टेलिटी शुरू के साल में नहीं है, लेकिन पोस्ट रिप्रोडक्टिव में इनकी, इनका एक साथ पॉपुलेशन जो है तो एकदम से कम होता है। तो ये टाइप 1 सर्वाइवरशिप कर्व है, मतलब जीवित रहने वाला जो वक्र है वो टाइप 1 है। फिर हाइड्रा में देखिए ये करीब करीब स्ट्रेट लाइन, ये कांस्टेंट है थ्रू आउट। और ये तीसरा वाला जो है इसमें क्या है कि इसकी मॉर्टेलिटी रेट शुरू में देखिए कितनी ज़्यादा है, मतलब हजार से कैसे ये बिल्कुल पाँच पे आ गए और मतलब क्या कहिए दस साल के अंदर ये अब इसका जो लाइफ स्पैन है उसके हिसाब से टोटल इनका लाइफ स्पैन अगर हंड्रेड है, मतलब मान लीजिए कि इनका लाइफ स्पैन सपोज करो एक साल का है, तो एक साल का मतलब होगा एक साल का करीब करीब मतलब एक महीने में पॉपुलेशन यहाँ चला है इसका। एक साल का सर्वाइवल रेट है, पहले ही महीने पॉपुलेशन का यहाँ आ गया। This is very high mortality rate जैसा आपको बताया गया है, और उसमें क्या होता है कि बहुत कम सर्वाइव सर्वाइवर्स होते हैं। तो ये पहले अभी हमने हम आपको बता रहे थे कि सबसे पहले हमने आपको बताया डिस्ट्रीब्यूशन, दूसरा बताया एज स्ट्रक्चर और तीसरा बताया सर्वाइवरशिप कर्व। इस पे छोटे-छोटे नोट्स आ सकते हैं और ये किताब में पढ़ना आपको समझ में आएगा। आ, उसमें होता है कि फिर सर्वाइवल और रिप्रोडक्शन। अब ये है कि किस प्रकार से एनिमल ये डिसाइड करता है कि उसको अपने पॉपुलेशन को बढ़ाना चाहिए या नहीं बढ़ाना चाहिए, किस प्रकार का उनका जो ग्रोथ होता है। तो उसमें जो cost of reproduction, reproduce reproduce करने का कॉस्ट क्या है कि ज़्यादा रिप्रोड्यूस करोगे तो सर्वाइव करने की जो रेट है वो भी कम हो जाएगी। जैसे कि आप देखिए खास तौर से अगर आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा था कि फैसियोला हिपैटिका था, पता है अगर हर फैसियोला हिपैटिका जो बन सकता है वो अगर सर्वाइव कर जाए ना तो अरबों की संख्या में वो हो जाएँगे। वो हमने कैलकुलेशन करके या सर ने अगर आपको पढ़ाया होगा जिसने भी क्लास में, तो वो बताया होगा कि एक शिप में 200 फैसियोला होते हैं, फिर हर एक पूरे जीवन काल में कितने अंडे देगा, फिर वो अंडों में क्या होता है जब रेडिया स्टेज होता है तो और मल्टीप्लिकेशन होता है। तो इस प्रकार की स्ट्रेटजी खास तौर से उन जानवरों में होती है जिनको ये पता है कि उनको ज़िंदा रहने के लिए इनॉर्मस रिप्रोडक्शन करना पड़ेगा। कुछ ऐसे होते हैं जो खूब रिप्रोड्यूस करते हैं, उनकी, उनका पॉपुलेशन शुरू में बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन उनको ये पता है कि जो कंडीशन आने वाला है उसमें हो सकता है उसमें ज़्यादातर मर जाएँ। तो ऐसे जीव जिनमें मरने की संभावना कम होती है, जिनका जो life expectancy at the beginning of the life pre reproductive phase में कम होता है, वो इनॉर्मसली रिप्रोड्यूस करते हैं। बाकी जिनमें ज़िंदा रहने की संभावना ज़्यादा है वो ज़्यादा उस हिसाब से रिप्रोड्यूस नहीं करते, क्योंकि अगर आप रिप्रोडक्शन ज़्यादा करेंगे तो आपके सर्वाइवल का जो संभावना है ना वो कम हो जाएगा। कि अगर मान लीजिए जहाँ 10 लोग को सस्टेन करने का की क्षमता कहीं नेचुरल सेटअप में है और वहाँ 100 लोग रहने आ जाएँ, तो ऑब्वियस सी बात है कि 100 के 100 सर्वाइव नहीं करेंगे। तो ये चीज़ें डिपेंड करती हैं कि भाई पहला रिप्रोडक्शन मतलब किस एज में रिप्रोडक्शन होता है और दूसरा कि ऑफ स्प्रिंग में कितना इन, इन्वेस्ट किया जाता है। इसमें इसमें नेचुरल सिलेक्शन सिलेक्शन जो होता है उसमें जो ये ऐसी लाइफ हिस्ट्री को फेवर करता है जो अपने लाइफ टाइम में जित, जितना ज़्यादा रिप्रोडक्टिव सक्सेस जिस एनिमल का होगा, अगर किसी एनिमल की लाइफ हिस्ट्री देखें तो उसका रिप्रोडक्टिव सक्सेस जितना ज़्यादा होगा, है ना, उतना उतना ज़्यादा वो एनिमल जो है वो सर्वाइव करने की क्षमता रखेगा। तो जैसे ये कैस्ट्रल फाल्कन, ये तो देखिए पेरेंटल सर्वाइवल, ये हुआ क्या कि ये फाल्कन एक चिड़िया है, उसको क्या किया रिसर्चर्स ने कि जैसे मान लीजिए कि एक उसका ब्रूड साइज, ब्रूड साइज मतलब एक घोंसले में या एक जगह पर जितने घोंसले हैं उसमें कितनी चिड़िया है, तो ये नॉर्मल साइज है ब्रूड का, मतलब एक बार में जितने अंडे देती है चिड़िया उन अंडों से जितने चूजे निकलते हैं, तो वो अगर नॉर्मल कंडीशन में है तो उसका जो सर्वाइवल रेट इतना है, ठीक है, परसेंटेज सर्वाइवल विंटर के बाद इतना है। रिसर्चर्स ने ये किया कि उसमें क्या किया, कुछ ब्रूड साइजेस को बढ़ा दिया, मतलब दो चार घोंसलों के अंडों को एक जगह रख दिया या फिर अलग अलग क्षेत्रों के अंडों को, मतलब उसका जो ब्रूड साइज है ना उसको बढ़ा दिया, है ना। इसमें देखिए, है ना, क्या लिखा हुआ है, chicks among nest to reduced broods, मतलब तीन से चार ब्रूड साइज मतलब ब्रीडिंग जो पॉपुलेशन है उसको रखा, ठीक है। और उसमें क्या किया कि अगर आ, क्या कहते हैं पेरेंटल सर्वाइवल मतलब ब्रूड साइज़ अगर बड़ा कर दिया तो उसमें क्या हुआ सर्वाइवल कम हो गया ब्रूड साइज़ कम किया तो सर्वाइवल बढ़ गया। मतलब ये ये सिंपली ये दर्शाता है कि जितने कम इंडिविजुअल्स एक जगह पे रहेंगे, एक किसी खास क्षेत्र में जितना कम पॉपुलेशन रहेगा सर्वाइवल रेट उसका उतना ज़्यादा होगा। अब देखिए जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रेटेजी है वो दो तरह की होती है, एक केस सेलेक्टेड होती है, इसमें क्या होता है लेट रिप्रोडक्शन होता है, कम ऑफ़ स्प्रिंग होते हैं और आप इनमें पेरेंटल केयर बहुत ज़्यादा होता है। तीन कैरेक्टर हैं के सेलेक्टेड के। के सेलेक्टेड जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रेटजी है उसमें तीन प्रकार की कहानी होती है। वो लेट रिप्रोड्यूस करते हैं, उसके ऑफ़ स्प्रिंग्स कम होते हैं और उनमें पेरेंटल केयर बहुत ज़्यादा होता है, वो रेज करते हैं। इसमें प्राइमेट्स आते हैं, मनुष्य भी आता है, कोकोनट है। दूसरा आर सेलेक्टेड होता है जो जल्दी रिप्रोड्यूस करते हैं, उसमें इनॉर्मस रिप्रोडक्शन करते हैं, मतलब वो जो उनका जो ऑफ़ स्प्रिंग होते हैं, संतान होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन पेरेंटल केयर नहीं होता, इसलिए ज़्यादातर संतानें मर जाती हैं, लेकिन फिर भी इतनी इतना ये रिप्रोड्यूस कर देते हैं जिससे कि उनका पॉपुलेशन <clears throat> जीवित रहता है। ये इंसेक्ट्स में पाया जाता है, बहुत सारे प्लांट्स में, और जैसे मैंने अभी हेलमिंथ का पॉपुलेशन बताया एग्जाम्पल आपको। तो जो लॉजिस्टिक पॉपुलेशन ग्रोथ मॉडल है उसके हिसाब से कि ये ये जो मॉडल है प्रेडिक्ट करता है कि अलग अलग ग्रोथ रेट जो अलग अलग पॉपुलेशन में है उसके कैरिंग कैपेसिटी के हिसाब से किसी भी पॉपुलेशन का जो होता क्या है कि जिस भी एनवायरनमेंट में कोई जीव रह रहा है तो वहाँ की एक कैरिंग कैपेसिटी होती है, उसका ये कैपेसिटी होता है कि कितना, कितनी संख्या में जो इंडिविजुअल्स हैं वहाँ पर सर्वाइव करेंगे। तो इसमें जो मॉडल दिया गया है उसमें दो प्रकार की लाइफ स्ट्रेटजी हमने आपको बताई, दो प्रकार की रणनीति बनाई थी, एक तो के सिलेक्शन होता है और दूसरा आर सिलेक्शन होता है। तो हम अब देखते हैं कि के सिलेक्टेड स्पीसीज में क्या होता है। देखिए कि ये आ, आ, इसमें स्लो मैच्योरिटी होती है, एक जगह बहुत ज़्यादा जमा नहीं होते, लंबे समय तक रहते हैं, फेकंडिटी मतलब फर्टिलिटी रेट कम होती है, क्लच साइज कम होता है, इनका इन्वेस्टमेंट जो होता है अपने बच्चों पर का केयर बहुत ज़्यादा होता है कि अपने जो भी अंडे हैं, बच्चे हैं, उनको ये बहुत ज़्यादा संभालते हैं, जिससे कि उनमें सर्वाइवल रेट हाई होता है, ये स्पेशलिस्ट होते हैं और अच्छे कॉम्पिटिटर होते हैं। सो these are the, आपको अगर के सेलेक्ट सिलेक्शन वाले स्पीसीज या के सेलेक्टेड स्पीसीज और आर सेलेक्टेड स्पीच के बीच स्पीसीज के बीच में डिफरेंस आ जाए तो आपको ये सारे पॉइंट्स लिखने हैं, ठीक है। और इसमें आप किताब से पढ़ पढ़ लीजिएगा इसको। फिर जो आर सिलेक्टेड स्पीसीज अच्छे कॉलोनाइजर होते हैं, मतलब एक ही जगह बहुत सारे स्पीसीज होते हैं, ये जल्दी से सेक्सुअल मैच्योरिटी यानी लैंगिक परिपक्वता इसमें तेज आ जाती है, कम टाइम तक रहते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में रिप्रोड्यूस करते हैं, जल्दी से करते हैं, इनका क्लच साइज भी बड़ा होता है, लेकिन इनका जन्म दे करके बच्चों को छोड़ देते हैं और ये आमतौर पर पुअर कॉम्पिटिटर्स होते हैं। और इसीलिए तो मिला जुला के दोनों ही प्रकार के जो स्ट्रेटजीज हैं, इसमें इंडिविजुअल सर्वाइव कर सकते हैं और आर सेलेक्टेड स्पीसीज में भी जो पॉपुलेशन है वो एक मात्रा तक कैरिंग कैपेसिटी के हिसाब से एक हद तक ही मेंटेन रहता है। तो इसके हिसाब, इसके साथ ही हम आज का लेक्चर खत्म करते हैं। इसको हम कंटिन्यू करेंगे पॉपुलेशन जेनेटिक्स को कल। Thank you very much.